दोस्तों, सबसे पहले तो जरा इस आर्टिकल को देखिए। 2014 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग Micromax samsung को भी बीट करके इंडिया का नंबर वन मोबाइल वेंडर बन गया था। उस टाइम मोबाइल फोन मार्केट का 16.6 परसेंट शेयर इंडिया की कंपनी Micromax का हुआ करता था। लेकिन अब 2023 में पब्लिश्ड इस आर्टिकल को भी देख लीजिए। सबसे पहले तो Xiaomi है जो कि 20 परसेंट मार्केट शेयर के साथ में टॉप पर है। इसके बाद से China के Realme, Oppo और OnePlus और फिर बीच में साउथ कोरिया का samsung और अमेरिका का apple ब्रांड। मतलब कि स्मार्टफोन ब्रांड्स में इंडियन कंपनीज का तो अब कहीं नामो निशानी नहीं है। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि Micromax और Lava जैसा मोबाइल फोन ब्रांड्स जो कि कुछ साल पहले ही इंडिया के मार्केट को डोमिनेट करते थे, वो लगभग पूरी तरह से मार्केट से गायब हो चुके हैं। और आज तमाम कोशिशों के बावजूद इंडियन कंपनीज अपने ही लोगों के दिल जीतने में क्यों नाकाम हो जा रही है, चलिए इस पूरे मुद्दे को हम डिटेल में समझते हैं। तो दोस्तों, हमारी यह कहानी शुरू होती है साल 2010 से, जब भारत में डेटा के रेट सस्ते हो रहे थे और मार्केट में चीप स्मार्टफोन्स भी लॉन्च किए जा रहे थे। उस समय करोड़ों लोग अपने फीचर फोन्स को हटाकर नया स्मार्टफोन लेने की तरफ बढ़ने लगे। इंडियन मार्केट में तब तक चाइनीज कंपनीज एंटर नहीं हुई थी, वहीं samsung और apple जैसी कंपनीज भी उस समय सिर्फ अपने प्रीमियम स्मार्टफोन्स के लिए ही जानी जाती थी, जो कि एक आम भारतीय के पहुंच से काफी दूर थे। और फिर इस मौके का फायदा उठाते हैं Micromax और Karbonn जैसे इंडियन ब्रांड्स, जिनके स्मार्टफोन्स इतने फीचर रिच तो नहीं थे, पर आम भारतीय जितने फीचर्स को अपने स्मार्टफोन में एक्सपेक्ट कर रहा था वो उसे एक अफोर्डेबल प्राइस में मिल जा रहे थे। यही कारण था कि शुरुआत में इन इंडियन कंपनीज को बहुत तेजी से ग्रोथ मिल जाती है, लेकिन दोबारा इन कंपनीज की किस्मत उस समय पलट जाती है जब जुलाई 2015 में Chinese smartphone brand Xiaomi Bharat में एंट्री ले लेता है। Xiaomi के स्मार्टफोन्स की कीमत तो इंडियन स्मार्टफोन्स के आसपास ही थी, पर इनके फीचर्स apple और samsung को टक्कर देने वाले थे। अपनी इसी यूएसपी की वजह से Xiaomi एक ही झटके में इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड्स को मार्केट से बाहर फेंक देती है और हमारे ब्रांड्स इनोवेशंस की कमी की वजह से इसके बाद से कभी भी खड़े नहीं हो पाते हैं। एक तरफ जहां सारे ग्लोबल स्मार्टफोन ब्रांड्स हर दूसरे तीसरे महीने ही नए नए और अपडेटेड फीचर्स के साथ स्मार्टफोन्स को लॉन्च कर रहे थे और हर समय कुछ ना कुछ नए इनोवेशंस में लगे रहते थे, वहीं अगर इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड्स ने थोड़ी भी मुस्तैदी दिखाई होती तो शायद आज मुझे इस वीडियो को बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के डेटा के अकॉर्डिंग साल 2022 में इंडिया में 60 करोड़ मोबाइल यूजर्स थे और एक प्रोजेक्शन के अकॉर्डिंग साल 2040 तक ये संख्या बढ़कर 150 करोड़ होने वाली है। लेकिन दुख की बात तो यह है कि इतनी अपॉर्चुनिटी होने के बाद भी भारत का कोई भी स्मार्टफोन ब्रांड इस मार्केट में अपनी जगह नहीं बना पा रहा है, और वो भी तब जब हमारी गवर्नमेंट पिछले कई सालों से मेक इन इंडिया जैसे इनिशिएटिव्स के थ्रू देश की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को ग्रो करने के लिए जी जान से लगी हुई है। हमारे पास स्मार्टफोन मार्केट में एक भी ग्लोबल ब्रांड नहीं है और इसके पीछे एक नहीं बल्कि मल्टीपल रीजंस हैं।
जिनमें से पहला रीजन है इनोवेशन और रिसर्च एंड डेवलपमेंट की कमी। अब दोस्तों, चाहे कोई भी टेक्निकल इंडस्ट्री हो, अगर उसमें लगातार नई नई टेक्नोलॉजी को डिस्कवर नहीं किया जाएगा तो वो इंडस्ट्री समय के साथ पीछे छूट जाने वाली है, क्योंकि कस्टमर चाहे किसी भी देश के भी हों, वो हमेशा नई नई चीजों को खरीदने के लिए एक्साइटेड रहते हैं और समय के साथ ही खुद को अपग्रेड रखना चाहते हैं। स्मार्टफोन्स के साथ भी यही रोल फॉलो होता है, क्योंकि अगर कोई स्मार्टफोन कंपनी अपने डिवाइसेज में इनोवेशंस नहीं करती तो फिर कस्टमर उसके डिवाइसेज को खरीदने के लिए मोटिवेट नहीं होते। एग्जाम्पल के लिए हम 2007 की बात करते हैं, जब apple ने अपना पहला आईफोन लॉन्च किया था। उस टाइम वो दुनिया में अपनी तरह का पहला प्रोडक्ट था, क्योंकि apple ने एक ऐसे फोन को लॉन्च किया था जिसमें बटन्स नहीं थे बल्कि सिर्फ स्क्रीन दी गई थी। अब ऐसा भी नहीं है कि apple टच स्क्रीन डिवाइस बनाने वाला कोई पहला ब्रांड था, पर apple ने इसे उस लेवल पर इनोवेट कर दिया था कि दूसरी कंपनीज भी आईफोन की टक्कर का डिवाइस बनाने के लिए मजबूर हो गई थी। यही वजह थी कि इस फोन ने आते ही लोगों के दिलों पर राज करना शुरू कर दिया और साल 2012 आते आते apple दुनिया भर में अपने आईफोन के लिए पॉपुलर हो गया, जिसके बाद से ये कंपनी हर दिन लाखों की संख्या में स्मार्टफोन्स बेचने लगी। अब दोस्तों, आपने देखा होगा कि हाल ही में samsung के फोल्डिंग स्मार्टफोन्स काफी पॉपुलर हो रहे हैं, जिसे उनके द्वारा सबसे पहले 2019 में लॉन्च किया गया था। हालांकि इस फोन की कीमत काफी ज्यादा है, लेकिन टेक्नोलॉजी के मामले में ये एक नया इनोवेशन है और लोग इसे हासिल करने के लिए काफी एक्साइटेड रहते हैं। धीरे धीरे samsung ने अपनी इस टेक्नोलॉजी को और बेहतर किया और फिर कुछ समय के बाद क्लैमशेल डिजाइन वाले फ्लिप फोन को भी लॉन्च कर दिया। इस फोन के लॉन्च होते ही samsung की पॉपुलैरिटी लोगों के बीच पहले से काफी ज्यादा बढ़ गई। हालांकि दूसरी कंपनीज ने भी फ्लिप फोन लाने की कोशिश तो की, लेकिन इसमें उन्हें चार साल से भी ज्यादा का समय लग गया, जितने में samsung ने फ्लिप फोन मार्केट को पूरी तरह से डोमिनेट कर लिया। आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि लगातार इनोवेशन करना एक ऐसा फैक्टर है जो कि आपके ब्रांड को टॉप सेलिंग कैटेगरी में रखने के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब सवाल यह है कि जब इनोवेशंस पर ही ये पूरी इंडस्ट्री टिकी हुई है, तो फिर इंडियन स्मार्टफोन कंपनीज इनोवेशंस में इतना पीछे क्यों हैं? तो एक्चुअली इसके पीछे की सबसे बड़ी वजह है शॉर्ट टर्म विजन का होना। आर एन डी पर पैसा खर्च करने की जगह इंडियन ब्रांड्स ने हमेशा मार्केटिंग और सेल्स को ऊपर रखा, जिसका उन्हें बेनिफिट तो मिला, लेकिन ये बस कुछ ही समय के लिए था। इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड के decline का दूसरा सबसे बड़ा रीजन है rebranding. अब दोस्तों, जब apple और samsung जैसे ब्रांड दुनिया भर में अपनी जगह बनाने में लगे हुए थे, उस समय Micromax इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड का टैग लगाकर चुपचाप China के स्मार्टफोन्स को मंगाकर बेच रहा था। इनफैक्ट उस समय लगभग सभी इंडियन ब्रांड मेजरली दो तरह के बिजनेस मॉडल पर काम कर रहे थे। या तो वो China जैसे देशों से पार्ट्स मंगाकर अपने यहाँ पर असेंबल करते थे, या फिर वे बल्क में directly ready to use smartphones मंगाकर अपने यहाँ पर rebranding करके उन फोन्स को सेल कर दिया करते थे। अब rebranding करने की एक बड़ी वजह थी इंडियन ब्रांड्स के पास पैसों की कमी। अब मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के सेटअप के लिए टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ लेबर में भी इन्वेस्टमेंट की जरूरत थी, लेकिन इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड्स के पास बहुत ही लिमिटेड फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे और उनके लिए बड़े इन्वेस्टमेंट कर पाना काफी ज्यादा चैलेंजिंग था। यही वजह थी कि इन ब्रांड्स ने बहुत ही शॉर्ट टर्म विजन रखा और ब्रांड की पहचान बनाने की जगह फॉरेन मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट्स को मंगाकर बेचना और कमीशन बनाना ज्यादा सही समझा। अब शुरुआत में तो इनकी ये स्ट्रेटेजी काफी जबरदस्त साबित हुई और इन्हें बहुत बेनिफिट भी मिला। लोगों ने जमकर खरीदारी की, जिससे कि उस समय China के बाद India कस्टमर के मामले में वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट स्मार्टफोन मार्केट बन गया। अब जब फॉरेन कंट्रीज के ब्रांड्स ने ये देखा तो वो एकदम से दंग रह गए। China ने सोचा कि यहाँ पर इंडियन ब्रांड्स हमारे ही फोन को बेचकर इतना प्रॉफिट कमा रहे हैं, तो फिर क्यों ना हम खुद ही अपने फोन्स को वहाँ पर बेचें और प्रॉफिट कमाएं। और दोस्तों अपने इसी सोच के साथ ही Xiaomi ने जुलाई 2016 में अपना Mi 3 phone को India में लॉन्च कर दिया और जैसा कि उसने सोचा था उन्हें इसका बहुत ही जबरदस्त रिजल्ट देखने को मिला, जिसके बाद समय के साथ Chinese brands के अलावा दूसरे फॉरेन ब्रांड्स ने भी India में मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेटअप किया और अपने स्मार्टफोन्स को लोकली मैन्युफैक्चर करने लगे। और दोस्तों यहाँ कमाल की बात तो ये थी कि एक तरफ जहाँ फॉरेन ब्रांड के फोन लोगों के बीच अपनी पकड़ बना रहे थे, तो वहीं दूसरी तरफ Micromax एक के बाद एक रीब्रांड फोन्स को लॉन्च कर रहा था। अब इसे आप Micromax की नादानी कहें या फिर बेवकूफ़ी, ये फैसला मैं आप पर ही छोड़ता हूँ। अब दोस्तों स्मार्टफोन मार्केट में इंडियन ब्रांड्स के decline का एक और बड़ा रीजन है इंडियन ब्रांड्स के द्वारा हाईएस्ट मार्जिन लेना। अब आपको पता ही है कि स्मार्टफोन मार्केट बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटिव है और यहाँ वही कंपनी टिकती है जो कम मार्जिन और चीप प्राइस पर अपने स्मार्टफोन बेच पाए। इंडियन कंपनी जहां अपने मार्जिन को 20 से 30% तक रखती थी, वहीं चाइनीज कंपनीज मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने के बाद भी सिर्फ 5 से 6% के मार्जिन पर अपने फोन सेल कर रही थी। लो मार्जिन होने की वजह से लोगों के लिए Chinese brands के स्मार्टफोन्स काफी सस्ते होते थे और जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि फीचर्स के मामले में तो भारत China को टक्कर ही नहीं दे पा रहा था, जिससे कि इंडियन ब्रांड्स का धीरे-धीरे अस्तित्व ही समाप्त हो गया। और दोस्तों इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड के decline का एक और बड़ा रीजन था सेल्स के बाद सपोर्ट और सर्विस का खराब होना। अब इंडियन ब्रांड्स फॉरेन कंट्रीज से रेडी टू यूज कंडीशन में स्मार्टफोन्स मंगाकर उन्हें बेच तो रही थी, लेकिन उनके पास सर्विस के नाम पर तो बाबा जी का ठुल्लू था। अगर किसी कस्टमर का फोन टूट जाता था या फिर किसी वजह से खराब हो जाता था तो फिर उसे रिपेयर करवाने में उन्हें महीनों का वक्त लग जाता था। इवन उस टाइम एक बार जब एक पर्सन ने अपना मोबाइल फोन सर्विस के लिए दिया तो उसे छह महीने तक फोन के लिए इंतजार कराया गया और छह महीने के बाद भी जब उसको अपना फोन नहीं मिला तब उसने कंपनी पर केस फाइल कर दिया। ये कंपनी Micromax थी, जिसे फाइन के रूप में इतना लंबा इंतजार कराने के लिए उस शख्स को दस हजार रुपए देने पड़े थे और इसी वजह से लोगों का ट्रस्ट इन इंडियन कंपनीज के प्रति खत्म होता चला गया। अब देखा जाए तो उस समय यह इंडियन ब्रांड्स अपनी सर्विस देते भी तो कहाँ से, ये लोग तो फोन China से मंगवाते थे, जिस वजह से ना तो उनके पास कोई मेजर कंपोनेंट्स होते थे और ना ही फैक्ट्री थी, और रिप्लेसमेंट में नया फोन देना भी उनके लिए पॉसिबल नहीं था, क्योंकि अगर वे ऐसा करते तो फिर लॉस में जाने लगते। और दोस्तों इन्हीं सभी रीजंस की वजह से आज भी हमारा देश एक ग्लोबल स्मार्टफोन ब्रांड प्रोड्यूस करने में नाकाम साबित हुआ है।